दोस्तों मैं हूँ कमर सीमा और दोस्तों एक इंट्रेस्टिंग डिवेलप्मेंट है और जिसको मैं समझता हूँ कि यह थोड़ी हट के नियूज है साउथ इस्या के हवाले से वैसे तो साउथ इस्या का कोई हाल नी राग सार्क डिस्फंक्शनल है और भारत ने जो कॉलंबो सेक्यूरिटी कॉंख्लेव हैं और जो बाकि अपना जो असुरों सूक्शन और आफ्रिकन स्टेट में डाल रहा है और यह कि कर रहा है लेकिन चाइना आपको पता है अज़िक यह कांटर वेट इंडिया जो है वह काम कर रहे है और इंडिया ने चाइना जो है बंगला में एक मिजाइल मेंटेनिस हब इस्टाइबलिश कर रहे हैं और यह जारी बात बता है कि जो बीजिंग है वो इक जिसे बहो कहते है ना कि लाइन उसमें क्रॉस की है जो कि बंगला देश और जो डाका और दिली के दिर्मियान एक तालुक होता था उसके बीच में वो गुसा है अब यह है कि जो चाइना है वो प्रपेर कर रहे है कि मैंटेनिस फिसेलिटी बंगला देश के अंदर जिसमें सर्फेस्टु एर मिजाइल सिस्टम जो है वो सप् कर रहे हैं और यह मैंटेनिस हब जो है जिसको ना बेसिकली किसी मुल्क ने भी अनाउंस नहीं किया मज़े की बात यह और यह सब अंदर खाते काम चल रहा था और जिसे आप कहलें कि यह एक फसिलीटी के ऊपर दोनों मालक का एक अग्रीमेंट हो चुकर और और यह जो डि जो वेस्ट का इंफ्लॉंस होता है कि चाइना कि अपने आपको मिलिटरल एक्सपैंड कर रहे हैं वो जो चीजें है वो ना हो और यह ना हो कि जो सेक्यूरिटी बैलन्स है इस्या के अंदर वो खराब हो और आपको पता है चाइना के ओपर पहले ही यह सारा लगा हुआ है क वो अपनी टेरिटोरियल एक्रेशन जो है वो चाइना कर रहे हैं इसमें बात भी ठीक है तो कि वो चाइना समझता जाए यह मेरा बैक्यार्ड है मैं जो मर्जी करूँ और मुझे करने का हाग है जिस तरह हर मुल्क जो हो अपने बैक्यार्ड में और अपने लाके में लगा है क्योंकि मैं इस चाता कि नेटो मेरे बॉर्डर पर पर ठीक है तो यह तो bats के दिद्द से शाही बात है इंॡिया के लिए यह इंस टवारे की नहीं ते नहीं करें कि है नहीं हो लेकिन यह डिफेंस कोपरेशन जो है बिल्ड करना यह इंपॉर्टन और इस पर ही बात करते हैं थोड़ा डिफेंस स्टाइस के अवाले से अब यह जो फसीलिटी है जिसमें एक चाइनीज कंपनी है जो के बेसिकली काम कर रही है और यह यह पिछले कुछ अर्से में जो बंगलादेश है एक अदारा है जिसको हम बोलते हैं स्टॉडन बेस्टिंग टैंक है स्टॉकोम इंटनाशनल पीस रिसर्च इंस्टिटूट उस नहीं कहा है कि बंगलादेश नहीं अपनी जो 17% जो है वह चाइनीज मिलिटरी एक्सपोर्ट वह है वो हुई है डिफेंस के हवाले से यानिए कि एक मैं इसको इस तरह कहूँ कि especie की और दो हजब सोलां से लेके दोगी समाउन बेस्ट या और जोड़न tomorrow से थोड़ी कम जो होह और ऑद के बढ़ा जो प्लेयर है वो बंगलदेश है पर दे चानीज आम्स एकसपोर्ट या तो पाकसान को डिफैन्स है यहां फिर चाइना जो है वह बंगलदेश को यह दिफैन्स एक्प्रपेंट जा है वह आ जितना भी चाइना का मिलिटरी एक स्पोर्ट है उसका स्थारा पर्षट जो है वो बंगलादेश हो गया है इस बाद में भी बात करते हैं लेकिन ये आपको मैं ट्रेंड बता रहा हूँ कि इस ट्रेंड को जो पाकस्तान ने तो फिर खर लंबा चोड़ा हमारी डिफेंस पर क्यूर्मेंट है इतनी लंबी भी नहीं है लेकिन ये है कि सम्वेर अराउंड अगर देखा जाए तो ये मेरे पास एक ग्राफ है जिसमें दो हजार ग्यारा से दोजार पंदना तक पाकस्तान ने तकरीबन जो है वो 2.78 बिलियन डॉलर की इंपोर्ट की और 2016 से 2020 तक तकरीबन को 2.78 बिलियन डॉलर की जो है वो इंपोर्ट की वन अगर जो बड़े वायर तो हम है उसके बाद बंगला देश है फिर अलजीडी है में आमर थाइलांड है तो कमानस्तान है तो इस थोड़े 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 सबसे बड़े बायर चाइनीज असले के हम हैं फिलाल दिस इस वाट चार्ट सेज और यह जो मज़गी बात है कि दोनों मुमालक ने क्ट्विटी ऑव डिफेंस सब्सक्राइब करें दोजार दो में जिसमें बेसिकली वैपन्स प्रडक्शन जो है वो इंक्लूड थी और बंगला देश के आर्मी के फोजी जवान है वो उनको काफी जादा जो है वो बेजा जाता है उदर बीचिंग में ताकि वो पीपल लिबरेशन आमी का जो इंस्ट सब्सक्राइब को बढ़ा सके उसवक्त दोजार सोला की बात करें तकरीवन दोसो तीन मिलियन डॉलर की वो थी और दूसरे मज़े की बात यह है कि यह और भी बहुत सारा डिफेंस वेक्टमेंट जो है उनक्रीदा जिसमें ट्रेनर एरक्राफ्ट हैं निवल फ्रीगेट्स हैं जो जो इस तो चाइना ने सप्लाइब किया है और उसमें कोई टेकनिकल प्राबलम आगे यह इसमें पैदा होते हैं यह चाना कब तक इस मसले को हल कर लेगा यह बहुत इंपोर्टन प्वेस्टिन ना हल किया तो जैए अगर इनों नहीं ना हल किया तो जिस तरह देखें इंडिया समझता है राफेल लेना चाहिए हमने तो जे टेंसे ले लिया क्यों को हमारे पास और कुछ चॉइस नहीं है ना हमें किसी ने और देना था ना हमारे साथ किसी ने पैसों का इदर उदर कुछ करना था कि यह जो मिजायल फिसिलीटी है और यह जो सफ़े कर अदर नहीं चाहता कि नेटो जो एउसके बर्डर पर आजै और ओएसली इंडिया विल nought सब्सक्राइब करते हैं उसमें सिरी लंका के साथ लेकिन इस तरह नहीं कर रहे हैं सिरी लंका तो बैंक्रॉप्त हो रहा है मैं देख रहा था कि सिरी लंका जो फैनेंस मिनिस्टर है वो तो को एक बिलियों डॉलर का पैकेज लेने की दिली में बैठे हुआ है तो दिस इस लिवरेज विज न्यू डेली है इंडिया के पास वाफर पैसा नहीं है इसमें तो कोई शक्त नहीं है और चाइना जो है वह को बड़े लेवल के ख हैना को वह काउंटर करना चाहता है और लेकिन आपको रिशनली पता होगो जब 50-50 साल हुए बंगलादेश के जब सेलिब्रेशन वहीं तो वहां पर इंडियन प्रेजिडेंट वहां मजूब थे उससे पहले नरेंदरा मोधी साह वहां गया तो इंडिया और बंगलादेश को भी थी और और यह जो थी यह बिसीकली इसमें एक इंपॉर्टन चीज थी लेकिन कहने को आता है कि यह जो थी ऑफ़र तो थी लेकिन बीजिंग का जो तालुक था बंगलादेश के साथ वह सामने आ गया और जारी बात है बंगलादेश जो है उसने जाइन नी किया तो अगर आप इतने बड़े अलाइंस को किक करते हैं और आप कहते हैं और आप कहते हैं जिसमें ऑस्टेलिया है जुपैन है इंडिया है अमेरिका है यह इसमें वो नहीं कह रहे थे यह एक जारी बात है चीज जो है वो हम समझते हैं कि एक इंपोर्टेंट है और इसको आइंदा आने वाले दिनों में भी यह मैं इसको एक बहुत बड़ी गलती है जो वह समझता हूं और यह मिजाइल फिसलिटी जो है और जिस तरह जो बाकी मिलिटरी इंगेजमेंट जो ह हैं और लेकिन इंडिया के पास ऑप्शन जाता है इसमें कोई शक नहीं है मेरा नहीं ख्याल के डाका उल कम आप ऐसे मिलिटरी जैसे कहते हैं न चैलेंज फॉर इंडिया या फॉर द बंगला देश इंडिया के पास स्पीरियर मिलिटरी के पैपिलिटी है वो सारा कुछा है इंग वो इस पोजिशन में जाएंगे लेकिन तेरी सम लिवरेज विच चाइनीज ऑबिसली इंज्वाइं टाका अ ठीक है जी और चाइना ने विटो जो था वो एक्सराइज किया था बंगला देश पर नाइंटी सेवंटी वन में बिकॉस पाक्सान के साथ उनके अच्छे तालोकाते लेकिन फिर 1974 में जो है वो तालोकात दोनों के इस्टावलिश हो गए और फिर बैल्टन रोड तो है कि उसको बोलते हैं चीन है तकरीवन एक शर्या दो और डालर या इस तरह के करीव हैं लेकिन रस्या से भी ले रहे हैं कोई बीस मिलियन डालर जो है वो ली जा रही है मुख्तलफ अधवार में जो है वो स्टार्टिंग फॉम टूथो थोज़न वन तिल तूज़न ट अब इक रशीय से नोने बीस मिलियन डालर के विए उस तोड़ा सालेते हैं यूए से थोड़ा से लेते हैं और बाकिसे लेकिन इस सबसे ज्यादा जो डिफेंस एकिप्मेंट है वो आज भी जो है वह हुँआ चाइना से लिए ले बंगलादेश और यह जारी बात है मैंने मजूद थे हमने बंगलादेश को अजादी लेने के लिए वरी मत की यह किया वो किया ताट इसका इससे चीज सो कोई तालब नहीं है लेकिन बंगलादेश का कौर्ड ना जॉइन करना डाट है इसकी सिग्निफिकेंस है और जिसे आप कहलो को यह चीज वह है वह इंपॉर्ट किसी भी कौर्ड मेंबर ने इसके उपर एड्मिन नहीं किया कि हमने डाका को जो है वो इन्वाइट किया था बट एनिहो जिसे आप कहले कि बंगलादेश के तालगात इंडिया से भी अच्छे हैं अभी इंडिया ने जो है वो एक जो पांसो मिलियन डॉलर की क्रेट लाइ शुम से धें लाए जो है जो आगए लेक से उपाड़ाण की खीट लाइन is Ambouth निया से लिए अभब देके नघाए ज्टा रांता है आगा पांसो लियन डॉलर की क्रेट लाइन के पांसो मिलियन डॉलर की क्रेट Signolve sшая इंडिया जाता ह।्स इंचल पांचा संवलीय डालार क और अब चाइना का जो इंदिश्य में बढ़ रहा है इंडिया नोशन स्टेट्स में बढ़ रहा है और इसको हम बोल देने चाइना की चेकबुक डिपलोमसी और बजारी बात है वो एक इसमें लगे हुए है कि आप ठीक है चेकबुक साइन कार दे जाओ पैसे दें दे जाओ इंडिया भी उसमें चेकबुक डिपलोमसी में अपना चोटा चेक लिखता है लेकिन लिखता ज़रूर है और यह जो जारी बात है कि जो चाइना का इग्रेशन है जारी बात है कि वो जैसे आप रजे शंकर साब को सुने तो वो क्या कहते है रूल बेस्ट इंटरनेशनल लॉडर जहां पर सबके लिए एक जैसे मौके हों इकुल ऑपरचुनिटी होनी चाहिए मुचल रस्पेक होनी चाहिए इस इंडिया जब इंडिया कहते है न अमचल सेंस्टिविटी एड्रेस हो मुचल रस्पेक हो तो वह कह रहा है कि था चोटा पार्टनर सानुम्हां ज़ाओ इंडियों थिस्टिविटी अप मांगते हो इस इस वाट बेसी कली सेंग जो नट यूए जूए पार्टनर दिस इस वाट इस इस थो बिद्विटी ऑलो इन यहें पर तो आप इस में जारी बात है इंडिया कि कितना कू चैना को इंडिया कि इसके चैना कू कि रहती को थे सकता है तास अ क्वेस्टन जो हमें समझने की जुरूरत है और दिली इसमें क्या करता है यह भी देखेंगे जो अगर नियुडेली जो है वो अगर ब्रहमोज जो है वो फिलिपाइन को बेज रहा है तो अपनी आउट्रीच भी बढ़ा रहा है विसकली तो यह एंटी चाहिना नेशन है जिस जो चाइन इंडिया उन तक भी अपना जिसे कहते हैं मालो मता पुतमता पचाहर है डिफेंस एक्वेपमेंट जो है वो भी बेज रहे है लेकिन इसका क्या होता है किस सरह होता है ताट इस सम्थिंग जो के हमें आइंदाने वलतिनों में पता चलेगा लेकिन यह मैंने आप उसकशने पहे दो कने आप चो भी एक कितना है कुछ इंपर्ट इवलप्मेंटा है ग कीषिकलर प्रीडिय आप चाहला है विड़िए नगाओ रूपर फिमी इस अपर नाख मेंटज पिसमो प्रीड़ पर चाहलां आई एक्ड़क्तरैने